तो अब ये ABD group में ख्याल आया कि अपने आप को ज़रा अपग्रेड किया जाए, तो उसने ये दो whisky निकाली थी, Sterling Reserve B7 और Sterling Reserve B10। अब क्या है कि एक और whisky ये आ गई Iconiq White, और ये भी इसी कंपनी की है और इसकी एमआरपी है वन एटी रुपीज़। तो अब ये मेरे को समझ में नहीं आया कि ये वन नाइन्टी रुपीज़ की जब whisky थी तो फिर वन एटी रुपीज़ मतलब दस रुपये अंतर में एक और whisky लाने की क्या ज़रूरत थी। अब लास्ट में बारी है Iconiq White की। रब राखा। ये तो अच्छा मैंने डिसाइड किया था कि सबसे पहले मैं इधर से स्टार्ट करके इसके पास जाऊंगा। हेलो, नमस्कार एंड welcome back. आप देख रहे हैं एक दो तीन, तीन तीन छोटी छोटी बॉटल पड़ी है। पहली whisky है Iconiq White. आप देख रहे हैं ये खुली हुई बॉटल है, छोटी सी वन एटी एम एल की, और एक पेग इससे निकला हुआ है। तो अभी थोड़े दिन पहले ही मैंने इसका रिव्यू किया था, चैनल पे अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, आप उसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद ये दूसरी जो बॉटल है ये है Sterling Reserve B7 की, इसका भी रिव्यू मैंने किया था और तभी से ये भी बॉटल पड़ी है, एक पेग ऊपर से निकला हुआ है, तो इसका भी रिव्यू अवेलेबल है चैनल पे, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका भी लिंक मिल जाएगा। और ये है Sterling Reserve B10, ये अभी खुली नहीं है, फर्स्ट टाइम इसको खोल रहा हूँ। ओके ठीक है, चलिए तो इसको साइड में रखते हैं। अच्छा, इस Sterling Reserve का मैंने ऑलरेडी पहले ही रिव्यू किया था बड़ी बॉटल से, तो ये अभी खुली नहीं है, तो आज इसको ओपन करेंगे। चैनल पे इसका भी रिव्यू अवेलेबल है, वो भी आप लोग चेक कर सकते हैं। तो आप कहेंगे ऐसा क्या ख़ास है इन तीनों whisky में कि आज इसको सामने लेके आया गया है। देखिए, एक इंडियन लिकर कंपनी है ABD group. ABD मतलब अलाइड ब्लेंडर्स एंड डिस्टिलर्स। तो ये ABD group जो है ये काफ़ी पुरानी लिकर कंपनी है और बहुत सारे आइकॉनिक ब्रांड हैं, जैसे कि Officer's Choice, Officer's Choice Blue, तो वो भी इसी ABD group की ही ब्रांड है। और ऑफिसर्स चॉइस आपको पता है one of the most selling whisky in world, तो ज़बरदस्त बिकती है, बहुत ज़्यादा उसकी फ़ैन फॉलोइंग भी है। और बिकने का जो मेन रीज़न है वो ये नहीं कि ऑफिसर्स चॉइस कोई बहुत ग्रेट whisky है, ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। वो एक्चुअली सबसे सस्ती Indian whisky के रूप में जानी जाती है। और किसी को भी अगर देसी दारू से शिफ्ट करके अंग्रेजी दारू पे जाना है तो ऑफिसर्स चॉइस, 8 PM, bag Piper, इस तरह की जो whisky है उसी से काम चलाना पड़ता है। तो ये सारी जो whisky है Officer's Choice, 8 PM, Bagpiper, ये सब one of the most selling whisky है इंडिया की।
तो अब ये ABD group में ख्याल आया कि अपने आप को ज़रा अपग्रेड किया जाए, तो उसने ये दो whisky निकाली थी, Sterling Reserve B7 और Sterling Reserve B10। तो यहाँ तक में तो कोई प्रॉब्लम नहीं था, because ये Sterling Reserve B7 जो है इसकी एमआरपी है झारखंड में वन नाइन्टी रुपीज़ और ये Sterling Reserve B10 की एमआरपी है two sixty rupees. That means कि सेवेंटी रुपीज़ का डिफरेंस है। और अगर फुल बॉटल में बात करें तो ऑलमोस्ट थ्री हंड्रेड रुपीज़ का डिफरेंस होगा इन दोनों के फुल बॉटल में। तो यहाँ तक बात समझ में आती है कि एक सात सौ रुपये के आसपास की और एक हज़ार रुपये के आसपास की whisky इन लोगों ने लॉन्च की थी। ऑलरेडी मैंने रिव्यू किया है, वो तो अपनी जगह है। अब क्या है कि एक और whisky ये आ गई Iconiq White, और ये भी इसी कंपनी की है और इसकी एमआरपी है वन एटी रुपीज़। तो अब ये मेरे को समझ में नहीं आया कि ये वन नाइन्टी रुपीज़ की जब whisky थी तो फिर वन एटी रुपीज़ मतलब दस रुपये अंतर में एक और whisky लाने की क्या ज़रूरत थी। खैर, तो मैंने इसका रिव्यू किया था, एक नहीं दो दो बार रिव्यू किया है और महा बकवास लगी थी मुझे, इतनी ख़राब लगी थी कि शायद ही कोई Indian whisky मुझे आज तक इतनी बेकार लगी है। और इसकी जो एमआरपी है वो ऑफिसर्स चॉइस और जो एकदम बजट जो Indian whisky होती है उससे थोड़ी ज़्यादा है। तो जब इतनी बेकार ये whisky है और आपको अगर देसी ना पी करके अंग्रेज़ी ही पीना है तो फिर आप ऑफिसर्स चॉइस पिएँ, आप Iconiq White क्यों पिएंगे। तो आज देखना ये ज़रूर इम्पॉर्टेंट रहेगा कि ये एक सौ अस्सी रुपये में Iconiq White है और दस रुपया ज़्यादा में ये Sterling Reserve B7 है, तो इन दोनों के बीच में क्लियर कट एक कंपटीशन होगा कि दस रुपये ज़्यादा अगर इसकी एमआरपी है तो क्वालिटी में कितना फ़र्क है। देखिए B7 और B10 में definitely there is a difference. ये ऑलमोस्ट सिग्नेचर और blenders pride की रेंज की whisky है, उतना ही एमआरपी भी है और कहीं ना कहीं blenders pride और सिग्नेचर से कॉम्पेरेबल ये whisky है, तो ये उतनी बेकार whisky नहीं है। But Sterling Reserve B7 भी जब मैंने रिव्यू किया था तो I didn't like much और इसका तो कहना ही नहीं है। एनीवे, आज हम लोग इस तीनों whisky को साइड बाय साइड हम लोग कंपेयर करेंगे और देखेंगे कि तीनों अपने प्राइस के हिसाब से क्या वैल्यू ऑफर करता है। तो मेरे ख्याल से डेफिनेटली काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा ये वीडियो और आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो अगर पसंद आ जाए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that ऐसा इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का मज़ा आपके फ्रेंड भी ले सकें। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए जो लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं। वैसे भी मेरे चैनल पे 90% जो वॉच टाइम है वो नॉन सब्सक्राइबर्स का है, तो थोड़ा आप लोग सब्सक्राइब भी कीजिए। चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और इन तीनों का एक एक छोटा छोटा पेग पोर करते हैं थर्टी थर्टी एम एल का। तो ये पहले ग्लास में गई Iconiq White. बड़ा डर लगता है मेरे को इसको टेस्ट करने में, बट करना पड़ता है आप लोग के लिए। सेकंड वाली में गई Sterling Reserve B7।
इसका साइज़ थोड़ा छोटा है क्या Iconiq White का? ये हो गई बराबर। थोड़ा कलर भी इसका डार्क लग रहा है, दैट इज़ वही कि ये बड़, अच्छा इसको तो खोलना भी पड़ेगा। ओके, तो एक चीज़ बड़ा क्लियर है कि Iconiq White का कलर जो है ये थोड़ा सा लाइट है। Sterling Reserve B7 is a bit on darker side और सेम कहानी है Sterling Reserve B10 की भी। तो B7 और B10 दोनों का ऑलमोस्ट सेम कलर है, बट Iconiq White जो है ये थोड़ा सा लाइट साइड में है। अब हम लोग इसकी ज़रा सा विस्कोसिटी देखते हैं, तो इसमें I think दोनों की ही बहुत लाइट बॉडी नज़र आ रही है मेरे को, तो ऐसी कोई बात इसमें है नहीं। अब नोजिंग जो है वो मैं B10 से स्टार्ट करूँगा क्योंकि मुझे पता है ये थोड़ी सी माइल्ड है, तो मैं जब इधर से ऐसे बढ़ूँगा तो यहाँ आते आते मैं ख़ुद को नोजिंग के लिए तैयार कर पाऊँगा। तो Sterling Reserve B10 की नोजिंग करते हैं सबसे पहले हम लोग। देखिए, this is mild on nose, definitely it's not very harsh. आपको यंग अल्कोहल का एक भभका जैसा तो मिलता है, बट वो काफ़ी कंटेंड है, बहुत हल्का सा है और थोड़ा सा आपको स्वीट फ्रेगरेंस आ रहा है, थोड़ा सा एक फ्रूटी फ्रेगरेंस भी है, वुडी फ्रेगरेंस डेफिनेटली समझ में आ रहा है। और वे उस तरह का ही जैसे blenders pride में या सिग्नेचर में आपको जितना वुड का फ्रेगरेंस मेरे को लगता है उससे थोड़ा बेटर लग रहा है नोज़ पे। डेफिनेटली नोज़ पे ये थोड़ा बेटर है blenders pride और सिग्नेचर से। अब हम लोग आते हैं Sterling Reserve B7 के ऊपर। इसके बाद जैसे ही आप इसको स्मेल करते हैं तो पूरा देसी पना जो है वो इसमें झलकना स्टार्ट हो जाता है नोज़ करने के समय ही। लेकिन एक अच्छी बात इसमें ये है कि ये पूरा विस्फोटक नहीं है, हार्शनेस उतना ही है जितना को कि आप आराम से बर्दाश्त कर पाते हैं, तो कोई धूम धड़ाका नहीं मचता है इसको नोज़ करने में।
थोड़ा स्वीट भी फ्लेवर आ रहा है, बट you cannot से कि आपको ये नोज़ करने में अच्छा लगेगा, ये प्लीजिंग तो नहीं कहा जा सकता है नोजिंग में, हालांकि बहुत ज़्यादा हार्श नहीं है। अब हम लोग आते हैं Iconiq White पे। I think मेरा नाक जो है वो थोड़ा सा तैयार हो गया है इसको नोज़ करने के लिए। भाई साहब ये प्योर एकदम देसी दारू है, मतलब मतलब whisky इसको कहा ही नहीं जा सकता है। ये बिल्कुल देसी ठर्रा जो होता है बस वही है। इसमें सब कुछ है, इसमें धमाका भी है, धूम धड़ाम भी है, और बहुत बेकार, बहुत घटिया, सिर्फ और सिर्फ स्पिरिट का स्मेल है और कोई स्मेल नहीं है इसमें। तो अगर सिर्फ नोजिंग की बात करें तो there is lot of difference between these two. सिर्फ दस रुपये ज़्यादा की whisky है, बट इसको आप आराम से नोज़ कर सकते हैं, भले आपको बहुत प्लीजिंग ना लगे, बहुत कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ना लगे, बट इसको नोज़ करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। ये तो एकदम बकवास है। अब बारी है ये चेक करने की कि पैलेट पे क्या असर होता है इसका। तो फिर से सबसे पहले Sterling Reserve B10 से स्टार्ट करेंगे। There is burn on palate, बहुत हल्का सा नाक से धुआं भी निकलता है, नीचे जाता है, गर्माहट भी महसूस होती है, बट आपका ये टेस्ट जो है वो बहुत कुछ आपको whisky के जैसा ही टेस्ट लगता है। It's not like कि आप कोई देसी दारू पी रहे हैं इस तरह का, तो एक प्रॉपर whisky के जैसा ही टेस्ट है। अब उस टेस्ट में आप डेफिनेटली कोई दूसरी whisky से आप कंपेयर करेंगे तो बोलेंगे इसमें ये कमी है, उसमें ये बेटर है, बट इसको आप सीधा डिस्कार्ड नहीं कर सकते हैं। This is not a bad whisky, ये ठीक ठाक whisky है। I think definitely harshness है, बट इतना ही हार्शनेस है जिसको कि बर्दाश्त किया जा सकता है। और आफ्टर टेस्ट जो है वो थोड़ा सा नकली स्पाइसी टाइप का आफ्टर टेस्ट है जो कि बहुत अच्छा नहीं है, बट पीने के टाइम में it was good. बहुत ही लाइट बॉडीड whisky है, तो there is no mouth fill, वैसा कुछ नहीं है, सीधा से वो नीचे चला जाता है और एक मेडिसिनल टाइप का जो है आफ्टर टेस्ट रह जाता है मुंह में, जो कि आफ्टर टेस्ट को आप बहुत प्लीजिंग और बहुत अच्छा नहीं कह सकते हैं, बट डेफिनेटली किसी भी नॉर्मल Indian whisky से कंपेयर करने के लायक तो है। You can definitely compare it with Blenders Pride और सिग्नेचर और उसके जैसी whisky से। अब बारी है अपनी Sterling reserve B7 की। इसको कंपेयर किया जाता है रॉयल स्टेग, इंपीरियल ब्लू या रॉयल चैलेंज जैसी whisky से। रिव्यू के टाइम में मैंने बताया था कि ये उतनी अच्छी whisky नहीं है। इंपीरियल ब्लू या रॉयल स्टैग जो है वो डेफिनेटली इससे बेटर वैल्यू ऑफर करती है। लेकिन अभी ये कंपेयर वीडियो में देखते हैं कैसा परफॉर्म कर पा रहा है ये। जो अच्छी बात है Sterling reserve B7 की वो ये है कि ये नोज़ पे भी बहुत ज़्यादा हार्श नहीं है और सिमिलरली ये पैलेट पे भी बहुत ज़्यादा हार्श नहीं है। हार्शनेस is there, palette पे आपको बर्न भी महसूस होगा, बट वो uh, बहुत ज़्यादा नहीं है। मतलब you can compare it with Royal Stag और इंपीरियल ब्लू से अगर आप कंपेयर करते हैं तो हो सकता है थोड़ा सा लेस हार्श आपको लगे ऑन पैलेट, और नीचे भी आराम से ही गया ये, बट इसके टेस्ट में वो बात नहीं है। It is not as good as Royal Stag और इंपीरियल ब्लू। वो थोड़ा सा whisky के जैसा टेस्ट है और इसका बहुत हद तक आपको ये एक देसी दारू वाला एक फील आता है इसमें, तो वो अच्छी बातें हैं। बट स्मूथनेस की अगर बात करें तो this is not so harsh. इसको अगर कंपेयर करते हैं इसके पियर whisky के साथ तो इसको थोड़ा सा स्मूथ ही कहा जाएगा। अब लास्ट में बारी है Iconiq White की। रब राखा, ये तो अच्छा मैंने डिसाइड किया था कि सबसे पहले मैं इधर से स्टार्ट करके इसके पास जाऊंगा। ये भाई साहब इंडिया में I think इससे बेकार, इससे घटिया कोई whisky नहीं आती है। ऑफिसर्स चॉइस मुझे टेस्ट किए हुए कई साल हो गए हैं। मेरे को लगता है कि शायद ऑफिसर्स चॉइस भी इससे बढ़िया टेस्ट करती होगी। ये क्यों कंपनी ने लॉन्च किया है मुझे आज तक समझ में नहीं आया। और इस दोनों के प्राइस में सिर्फ दस रुपये का फ़र्क है। दस रुपया कम करके इतना घटिया whisky अगर आपको देना था, आपने क्यों लॉन्च किया, I don't know. अब क्या है कि ये तीनों ही whisky नीट पीने वाली whisky नहीं है, तो बस बहुत कुछ पाँच दस एम एल करके तीनों में पानी ऐड करते हैं और उसके बाद एक बार ये देखना दिलचस्प होगा कि पानी ऐड करने के बाद किस तरह का चेंजेस आता है इसके टेस्ट में। तो सबसे पहले B10 जो कि मुझे बहुत बेकार नहीं लगी, it's normal whisky, good whisky. थोड़ा सा I must say कि पानी ऐड करने के बाद इसका जो फ्रेगरेंस है वो पहले से और ज़्यादा बेटर लग रहा है।
ओकीनेस जो है वो काफ़ी बढ़ गया है पहले से, और ओवरऑल जो फ्रूटी एक थोड़ा सा सिट्रसी नोट जो है वो काफ़ी अच्छे से समझ में आने लग गया है। तो थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद अरोमा बहुत अच्छा खुल के आ रहा है इसका, बहुत बढ़िया लग रहा है अभी। चलिए अब टेस्ट भी करते हैं। It's not a bad whisky, ये उतनी बुरी whisky नहीं है। थोड़ा सा पानी ऐड करके या थोड़ा सा आइस के साथ, या अगर आपको सोडा पसंद है तो थोड़ा सा सोडा मिक्स करके you can definitely enjoy this whisky. This is not a bad whisky, तो ठीक ठाक है। थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद जो भी इसका जो एक बर्न था जो पैलेट पे या फिर नीचे जाने से थोड़ा जो हार्शनेस था, लग रहा था गले को काट रहा है, वो सारा ख़त्म हो गया। काफ़ी ईजी गोइंग हो गया है। और टेस्ट में जो एक आफ्टर टेस्ट थोड़ा सा इसका मेडिसिनल टाइप का लग रहा था, वो भी थोड़ा सा स्मूथ हुआ है पहले से। तो थोड़ा सा पानी मिला करके इसका टेस्ट जो है काफ़ी इन्हेंस होता है। नाउ इट इज़ बीयरेबल, ये ठीक लग रहा है whisky ये। अब बारी है B7 की। देखिए इसकी यूएसपी भी यही थी कि it was not a very harsh whisky, ना नोज़ पे ना ही पैलेट पे बहुत ज़्यादा हार्श जो है वो नेट के टाइम पे भी नहीं लग रही थी, बट जो टेस्ट था वो बहुत बेकार टाइप का टेस्ट इसका लग रहा था। तो अभी पानी मिलाने के बाद ये फर्दर और स्मूथ हुआ है। अभी there is no burn on palate, नीचे भी आराम से गया, बट जो टेस्ट है वो बिल्कुल अच्छा टेस्ट तो नहीं कहा जा सकता है। आई थिंक बहुत बेकार टाइप का ही टेस्ट है इसका, तो बिल्कुल मज़ा नहीं आ रहा है इसको पीने में। तो इसको पीने का एक ही कारण हो सकता है कि आपको थोड़ा सा ऐसी एक whisky जिसको कि आप आराम से गले के नीचे उतार पाएँ, तो डेफिनेटली उस टाइप की whisky है, बट ये कोई इंजॉय करने वाली whisky नहीं है, सिर्फ नशे के लिए आप इसको पी सकते हैं। अब last but not the least, Iconiq white. पानी मिलाने के बाद आई होप कि पीने लायक हो गई होगी।
डेफिनेटली बर्न तो पहले से काफ़ी कम हुआ है इसका पैलेट पे भी, नीचे भी उतना कोई तकलीफ़ नहीं हुआ ले जाने में, बट क्या बेकार टाइप का इसका टेस्ट आता है बिल्कुल, मतलब this is not a whisky. इसमें सीधा सीधा जो रॉ स्पिरिट है, मोस्टली आई बिलीव कि मोलेसिस वाला स्पिरिट होगा, वो स्पिरिट में बस आई थिंक कुछ कलर ऐड करके 150 ए कलर जो है वो हल्का सा ऐड करके और बॉटल में दिया गया है। दस रुपया इससे प्राइस कम है। तो क्यों कंपनी ने whisky को लॉन्च किया, I don't know. I think this was my third attempt to this Iconiq White, और, और हर अटेम्प्ट में ये मेरे को निराश ही किया है। तो ये बहुत बेकार whisky है, बहुत बकवास whisky है, बिल्कुल ट्राई करने के लायक नहीं है। अगर इसी प्राइस में आपको whisky पीना है तो you can definitely go with Sterling Reserve B seven. ये कम से कम whisky कहलाने के लायक तो है। ये तो सीधा ठर्रा है, देसी दारू है और बहुत वाहियात whisky है। Sterling reserve B10 जो है इट्स गुड whisky, जो इसका हज़ार रुपये के आसपास में प्राइस होता है इसका, और उस प्राइस पे this can be very well compared with Blenders Pride and Signature. उसी से कंपेयर करने के लायक whisky है और बहुत ज़्यादा बेकार whisky नहीं है। I hope video आपको अच्छा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और वीडियो को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, सो that ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो का मज़ा आपके फ्रेंड भी ले सकें। मिलेंगे फिर ऐसे इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक take very good care of yourself. Bye bye.